आपने कम्यूनिटी पोस्ट में यह पूछा था कि आप लोगों में से बच्चे वो कौन सा वीडियो देखना चाहते हैं आप सबने मुझसे बोला कि आपको हेड का ब्रेन का यह जादा वीडियो चाहिए आपको बेसिक्स नहीं आते हैं तो आगे का पढ़ना सब कुछ useless होता है आज के इस वीडियो के अंदर में आपसे बात करने वाली हूं रिलेटेट टू इसकल के बारे में और इसकल से रिलेटेट हम कुछ बेसिक्स पॉइंट को पढ़ेंगे और आफ्टर दाट मैं और फॉर्दर वीडियो में आपको और चीजें के लियर करती रहूंगी इसकल की और उसके बाद हम ब्रेइन, हैड अन सो मैनी थिंक्स परने वाले हैं इस अनात्मी के तीन दिन के वीडियो के सेक्शन में तो लिए सब्सक्राइब टोड़ वीडियो के तो टॉपिक इस ब्रेइन, व्रें वीडियो नोद्व सक परने वीडियो में एड का जो सक्यलाटन होता है उसको हम इसकल बोलते हैं It consists of several bones that are joined together to form the cranium तो बहुत सारी several bones होती हैं जो की साथ में join होती हैं मिलके cranium का formation करती है The term skull includes the mandule or lower jaw which is a separate bone तो यह जो skull है उसमें हम include करते हैं mandule को भी जबकि mandule जो है वो एक separate bone है वो हमारे head के साथ नहीं जुड़ी हुई है Mandible का एक joint बनता है Temporo-mandibular joint बनता है इस वज़े से joint है with the skull बट वैसे mandible जो है एक अलग bone है एक separate bone है ठीक है However, the two terms skull and cranium are often used synonymously Skull can be divided into two main parts तो दो main parts होते हैं skull के एक है calaveria जिसको हम बोलते है brain box मतलब कि इसके अंदर brain जो है वो अच्छे से product रहता है उसका नाम इसलिए पड़ा हुआ है brain box brain का box upper part of the cranium which includes the brain cranium का जो उपर का part है upper part उसको हम बोलते हैं calaveria या फिर brain box second is that the facial skeleton constitute the rest of the skull and includes the mandible तो मैंने आपको बताया ना कि skull जो है उसमें हम mandible को भी include करते हैं तो जिस पार्ट में इसकल के जिस पार्ट में brain है brain protect होके अच्छे से रहता है जिसमें brain रहता है उसको हम बोलते है brain box या फिर हम कै सकते है calaveria and the facial skeleton जो है उसमें आता है हमारा skull के साथ-साथ mandible भी ठीक है so second point हम discuss करेंगे आज के इस वीडियो के अंदर bones of the skull also ठीक है तो हमने skull को समझा और हम उसकी bones को समझेंगे so skull consists of the 28 bones total 28 bones है जिसमें हम पहले discuss करेंगे जो calaveria part है मलब की जो brain case है या फिर हम कह सकते हैं जो brain box है उसके अंदर कौन-कौनसी bones होती है कौनसी paired है और कौनसी unpaired है हम इसको discuss करेंगे so calaveria और brain case is composed of 14 bones calaveria जो है उसके अंदर 14 bones होती है including three paired ear ossicles ear ossicles मलब की हमारे कान की bones कान की हड़ियां ठीक है so कौन-कौनसी होती है यह लिखी है paired यह है unpaired so paired है parietal, temporal, melleus, incus, steps यह तीनो जो है यह तीनो bones जो है यह हमारे कान की bones है और parietal और temporal यह जो है यह skill की है parietal and temporal तो इसके trick बनाईए मैंने paired bones को यहाल रखने की PTM is PTM जैसे की होती है parents teacher meeting and is तो P से हो गया parietal, temporal, melleus, incus, steps यह आफर दाट unpaired, unpaired में आती है frontal, occipital, sphenoid और ethimoid these all are the unpaired मतलब की single one bone होती है यह इसके trick है force जैसे होता है rose अब अगर आर कर दे तो यह हो गया rose but trick is that force so always remember for unpaired the trick is the force and for the paired trick is the PTM is okay so यह हो गया जो calaveria मलब की brain part होता है उसके अंदर कितनी bones होती है तो वह हो गई 14 ठीक है 14 होती है facial skeleton में total मैंने बताया था कि हमारे skull में 28 bones होती है 20 जिसमें से 14 bones में यह हमने discuss कर लिया calaveria part and 14 bones में हम discuss करेंगे facial skeleton so facial skeleton is composed of 14 bones paired and unpaired paired में है maxilla, zygomatic, nasal, lacrimal, palentine and inferior nasal कौंके तो यह सारे के सारे कैसे हैं paired है मतलब की दो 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 है इसकी trick है मेरे पास ma, jao, na, la, pa, in वैसे बहुत funny है मतलब मैंने सोचा कि कुछ बना दूँ आपके लिए trick तो आप दोखो कैसे आद रहेगा यहाँ पर a आ रहा है m के बाद है ma, na, la, pa ठीक है बस इन नों में difference है इसमें in है इसमें z y है तो यहाद रखना है इसकी trick क्या है maxilla, zygomatic, nasal, lacrimal, palentine and inferior nasal conca these all are the paired bones, paired facial skeleton bones second is the unpaired, unpaired में आता है mandible and the vomer यह दोनों एक-एक होती है mandible भी एक ही होता है and vomer जो nose की जो bone होती है वो भी एक ही होती है इसकी trick हो गई ambi इसमें physics में पढ़ता है ambi तो these all are the bones of the skull इसमें 28 bones थी जिसको अमने divide किया two parts में एक ता जिसमें कैलोई एरिया पढ़ा मलों की 14 bones और एक पार ता फेशल स्काल जिसमें पढ़ी 14 bones यह रही आपकी trick सबकी so इनको अच्छे से remember कीजिए and the most important thing अगर आपको यह lesson यह video पसंद आया हो तो please hit like button share with your friends and subscribe my youtube channel for watching so many more videos and I hope कि अपने मेरा new year january plan जरूर देखा होगा आपने नहीं देखा है तो आपको description में लिंक मिल जायागा definitely देख लिए क्योंकि new year plan में आपको यह बताया है कि january में कौन कौन से videos डालने वाली हूँ और अभी तक मैंने बहुत अच्छे से अपना काम पूरा किया है जिस टाइम पे मैंने जिस इस डेट में जो भी वीडियो बोली है मैंने वह अच्छे से अपलोड की है बहुत सारी वीडियो अपलोड की है टाइ टाइक यह सो मुच